हेलो नमस्कार दोस्तों, H S S C की तरफ से बड़ी अपडेट सामने आई है कि जो हमारा हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने हरियाणा परिवार पहचान पत्र अथॉरिटी को लिखा पत्र, group C C E T pass two point zero four lakh उम्मीदवारों की पारिवारिक आय और घर में सरकारी नौकरी होने की वेरिफिकेशन की जाए। तो जो ग्रुप सी का जो मामला अटक रहा था, एग्ज़ाम नहीं हो रहे थे कि उनकी वेरिफिकेशन करवाई जाए, तो अब उनकी जो परिवार के अंदर कोई सरकारी नौकरी है या नहीं उसकी जांच की जाएगी। कुल दो पॉइंट वन वन लाख उम्मीदवारों ने सरकारी नौकरी न होने की मांग रखी है। सामाजिक आर्थिक मापदंड मानदंड के तहत पाँच अंक सी ई टी पास हुए तीन पॉइंट पाँच आठ लाख उम्मीदवार ग्रुप सी पदों के लिए तीन पॉइंट दो जीरो लाख ने आवेदन किया, दो पॉइंट वन वन लाख ने अंकों का दावा किया, वन पॉइंट जीरो एट लाख ने कोई दावा नहीं किया। दो पॉइंट जीरो फोर लाख की पारिवारिक आय वन पॉइंट एट जीरो लाख रुपए परिवार में नौकरी का नौकरी की होगी वेरिफिकेशन। बाईस हज़ार एक सौ पिचासी उम्मीदवारों ने ग्रुप सी ग्रुप छप्पन और सत्तावन की दोनों परीक्षाएं दी हैं। तो इसका मेन यही है कि जो आपकी जो वेरिफिकेशन है वो वेरिफिकेशन की जाएगी आपकी कि सरकारी नौकरी है या नहीं है। रिपीट सवाल करने वाली एजेंसी को ब्लैक लिस्ट किया या नहीं, हाई कोर्ट में नहीं बताया। तो पंजाब व हरियाणा हाई कोर्ट में ग्रुप छप्पन का पेपर इकतालीस सवाल रिपीट होने का आधार बनाकर रद्द करने की याचिकाएं हुई हैं। इनका आयोग ने जवाब दाखिल किया। आयोग ने यह तो जानकारी दे दी कि एजेंसी ने क्षमा याचना की है और भविष्य में सवाल रिपीट होने से बचने के लिए तरीका ईजाद कर रहे हैं, मगर एजेंसी को ब्लैकलिस्ट किया या नहीं इसके बारे में हाई कोर्ट में नहीं बताया। तो H S S C ने ऐसे नहीं बताया कि जो हमने जो एजेंसी है उसको ब्लैकलिस्ट किया है या नहीं किया है, इतना भी उन्होंने नहीं बताया। तो आज की यही अपडेट है कि आपका जो ग्रुप सी का एग्ज़ाम है उसमें आगे आपकी वेरिफिकेशन होगी और उसी के बाद में अब आगे क्या प्रोसेस करते हैं और सुनवाई इसकी तीन अक्टूबर को होगी। उसके अंदर इसमें क्या फैसला रहेगा वो ही मान्य रहेगा और इसी के अंदर फैसला आ जाएगा तीन अक्टूबर को। आगे मेरे हिसाब से डेट नहीं जाएगी, अब तीन अक्टूबर को फैसला हो जाएगा कि आपका ग्रुप छप्पन का एग्ज़ाम रद्द होगा या नहीं होगा और आगे के एग्ज़ाम भी कराए जाएंगे या नहीं कराए जाएंगे। इसके अलावा आपका ग्रुप डी का एग्ज़ाम इक्कीस और बाईस अक्टूबर को हो रहा है, तो जो भी इसके लिए इच्छुक हैं तो अच्छी तरह से तैयारी करें क्योंकि एक महीने का ही टाइम है। तो आज के लिए इतना। हमारे channel G K by Malaram sir को आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है। Thank you so much.